Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मैं यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नई नोटिस जारी हुई है पोस्ट ऑफिस रिक्रूटमेंट से रिलेटेड, परमानेंट पोस्ट है। यहाँ पर खास बात यह है कि पे स्केल दी जाएगी। एक ओपनिंग रहती है जहाँ पे फिक्स सैलरी दी जाती है, बट यहाँ पर पे स्केल दी जा रही है। तो पे स्केल मिलने के केस में फ़ायदा बेनिफिट ये होता है कि हर साल महंगाई भत्ता आपको बढ़ता है, अलाउंसेस कई सारे मिलते हैं, मीन्स महंगाई भत्ता, H R A, house rent allowance, इसके अलावा और भी कई सारे अलाउंस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो रूल्स के मुताबिक दिए जाते हैं वो आपको मिलेंगे। दूसरी चीज़ ये है कि ईयर एंड पर सैलरी इंक्रीमेंट होती है और डियरनेस अलाउंस महंगाई भत्ता साल में दो बार इंक्रीज होता है। तो postal assistant, sorting assistant, postman और मल्टीटास्किंग स्टाफ की रिक्रूटमेंट है होने जा रही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। 10th पास, 12th पास, ग्रेजुएट हैं, पीजी हैं, बीई बीटेक हैं, एप्लीकेशन डालना चाहते हैं तो बाकी की एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया मीट हो रही हो अगर तो आप एप्लीकेशन डाल सकेंगे। गवर्नमेंट जॉब है, परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। सबसे पहले आप पोस्ट देख सकते हैं, पीडीएफ है 25 पेजेस की, 25 पेजेस की पीडीएफ है। जो पोस्ट है वो है पोस्टल असिस्टेंट या सॉर्टिंग असिस्टेंट। दूसरी पोस्ट है पोस्टमैन की और तीसरी पोस्ट है मल्टीटास्किंग स्टाफ की। तो पोस्टल असिस्टेंट या सॉर्टिंग असिस्टेंट की जो बेसिक पे है 25,500, 25,500 की बेसिक पे है। इस पे अलाउंसेज ऐड कर दें तो 40,000 ज़रूर मिनिमम सैलरी मंथली बनेगी। पोस्टमैन की स्टार्टिंग बेसिक पे है 21,700, 21,700। इस पर भी अलाउंसेज ऐड कर दें सभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मुताबिक तो सैलरी 35,000 के ऊपर ज़रूर बनेगी। मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए भी 32,000, 35,000 या 30,000 अराउंड सैलरी ज़रूर बनने वाली है। तो अब जान लेते हैं नोटिफिकेशन कहाँ से जारी हुई है। ये पोस्ट ऑफिस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर आपको चले आना है। फिलहाल जो नोटिफिकेशन है वो है 22 नवंबर की डेट से बिहार सर्कल के आए, के लिए आई हुई है। Direct recruitment to postal assistant, sorting assistant, postman and MTS multitasking cadre under sports quota in Bihar circle. तो ये जो सेक्शन है यहाँ पर स्पोर्ट्स कोटा के लिए और भी अपडेट्स आए हुए हैं। जम्मू एंड कश्मीर से आई हुई है, वेस्ट बंगाल से भी आई हुई है। तो इसमें क्या रहता है कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन तो जो है 10th है या 12th है, और मल्टीटास्किंग के पोस्टमैन के लिए एक लोकल लैंग्वेज आपने पढ़ी होनी चाहिए स्कूल लेवल पर। तो बिहार में मोस्टली क्या है, जैसे वेस्ट बंगाल में अगर एप्लीकेशन डालना चाहें तो बंगाली आनी चाहिए आपको, बंगाली पढ़ी होनी चाहिए पोस्टमैन के लिए। बाकी के लिए एप्लीकेशन डाली जा सकती है। पोस्टल असिस्टेंट या सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए बाहर से भी कैंडिडेट एप्लीकेशन डाल सकते हैं, बट स्पोर्ट्स कोटा में है तो स्पोर्ट्स एलिजिबिलिटी भी मैच करनी होती है, मीट करनी होती है, अपार्ट फ्रॉम जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन पोस्टल या सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए 12 पास होना चाहिए और 60 डेज़ की एक कंप्यूटर की बेसिक ट्रेनिंग होनी चाहिए। लेकिन अगर आपने ऑलरेडी स्कूल लेवल में 10th लेवल पे या 12th लेवल पर कंप्यूटर पढ़ाई की है एक पेपर तो ठीक है, कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। अदरवाइज़ एक 60 दिन की 60 डेज़ की ड्यूरेशन की एक ट्रेनिंग सर्टिफिकेट कंप्यूटर की बेसिक चाहिए और 12th पास होना चाहिए, स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। दूसरी जो है पोस्टमैन के लिए, पोस्टमैन के लिए लैंग्वेज लोकल पढ़ी होनी चाहिए आपने। बिहार से अगर एप्लीकेशन डाल रहे हैं तो 10th स्टैंडर्ड तक आपने एक लोकल लैंग्वेज हिंदी पढ़ी होनी चाहिए। तो हिंदी कई सारे अलग अलग स्टेट में भी पढ़ी जाती है, तो यहाँ पर आप एप्लीकेशन डाल सकेंगे अगर आपने हिंदी की पढ़ाई की है। पोस्टमैन के लिए 12th पास होना चाहिए। स्पोर्ट्स कोटा में आने के लिए स्पोर्ट्स के क्वालिफिकेशन भी मीट करनी होगी। मल्टीटास्किंग के लिए 10th पास कैंडिडेट या इससे ऊपर वाले कैंडिडेट भी एप्लीकेशन डाल सकते हैं। हिंदी पढ़ी होनी चाहिए 10th लेवल तक और स्पोर्ट्स क्वालिफिकेशन भी मीट होनी चाहिए। लास्ट डेट है इसकी 31 दिसंबर 2021। ऑफलाइन मोड में एप्लीकेशन डालनी होती है। हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी है कुछ कैंडिडेट्स के लिए और कुछ कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। स्पोर्ट्स में कौन कौन से स्पोर्ट्स हैं जिनके अंतर्गत आप एप्लीकेशन डाल सकेंगे अगर सर्टिफिकेट है तो बड़ी सी लिस्ट है। 64 स्पोर्ट्स को इंक्लूड किया गया, इसमें से कोई भी आपने गेम खेला हुआ है और आपके पास एक वैलिड सर्टिफिकेट है। सर्टिफिकेट कैसी होनी चाहिए, पेज नंबर सेवन पर आप देख लें। इंटरनेशनल कंपटीशन या national competition, inter university tournament, national sports, games for schools भी चलेगा, फिजिकल एफिशिएंसी ड्राइव, इन पाँच में से कोई भी एक ऑथराइज्ड आपके पास चौंसठ में से 64 गेम्स में किसी भी एक गेम के लिए एक ऑथराइज्ड वैलिड सर्टिफिकेट है तो tenth pass, twelfth pass, graduate in. तो इसमें अच्छा ये है कि पे स्केल दी जा रही है, हर साल आपकी सैलरी बढ़ती रहेगी। तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट वगैरह भी सारे लिखे रहते हैं, इसमें आप चेक कर सकते हैं सारी चीज़ें। एप्लीकेशन फ़ी कुछ पोस्ट कुछ कैंडिडेट के लिए सौ रुपये है, बाकी के लिए एग्जाम्प्टेड भी है। स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट से दिए गए एड्रेस पर आपको भेजनी होती है। क्या क्या चीज़ें भेजनी है, कैसे भेजनी है, वो सब चीज़ें इसमें अच्छी तरीके से सिस्टमेटिकली दी गई हैं। तो ये आपको देख लेना। अगर एप्लीकेशन फ़ी आप चेक करना चाहते हैं तो पेज नंबर एट पर आप देख सकते हैं, आठवें पेज नंबर पर देखी जा सकती है एप्लीकेशन फ़ी कैसे पे करनी है और क्या है। इसके अलावा फ़ी आपने पे कर दी तो रिफंड नहीं होती, इसलिए फ़ी पे करने के पहले आप अच्छी तरीके से पढ़ लें। Method of selection, educational qualification, sports qualification के आधार पर मेरिट लिस्ट बनेगी और सिलेक्शन होगी, कोई भी एग्जामिनेशन नहीं होती है। प्रेफरेंस दी जाती है, जैसे सबसे पहले इंटरनेशनल में अगर पार्टिसिपेट किया तो उनको प्रेफरेंस देंगे, फिर नेशनल में स्कूल लेवल पर, तो इस तरीके से प्रेफरेंस दी जाती है स्पोर्ट्स, कौन से स्पोर्ट्स में कौन से लेवल पर आपने खेला है। स्पेशल इंस्ट्रक्शंस है, ये सब चीज़ें पढ़ लेनी चाहिए। अगर आपको लग रहा है आप स्पोर्ट्स के किसी भी क्राइटेरिया को मीट करते हैं, दसवीं पास है, बारहवीं पास है या उससे ऊपर की डिग्री है, हिंदी आपने पढ़ी हुई है, तो आप बाहर के स्टेट से भी एप्लीकेशन डाल सकते हैं। बट इन सब चीज़ों के लिए अच्छी तरीके से इसको चेक कर लें। ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएं। वेस्ट बंगाल की अगर मैंने कवर नहीं की है, फिफ्टीन नवंबर लास्ट डेट बची है तो चेक कर लें, ये एप्लीकेशन डाल सकते हैं। जम्मू एंड कश्मीर के लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो पहले भी बना रखी है, तो उनके लिए एप्लीकेशन ऑन होगी, वो भी एप्लीकेशन कर सकते हैं जम्मू एंड कश्मीर के लिए। उर्दू भाषा आनी चाहिए वेस्ट बंगाल के लिए, बंगाली पढ़ी होनी चाहिए स्कूल लेवल पर। बिहार के लिए हिंदी एक सब्जेक्ट पढ़ी होनी चाहिए।
और इसके अलावा और भी अगर कोई डेट बचे हो, नई नोटिफिकेशन आती है तो मैं आपको ज़रूर अपडेट करती हूँ। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की ये लिंक है, ये मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करें, चेक करें, कहीं ना कहीं लिंक ज़रूर आपको अवेलेबल मिलेगी। अब आगे आपको मैं बता दूं, अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। ऑथेंटिक बिल्कुल वेरीफाइड न्यूज़ और जो रहती है vacancies वो मैं अपडेट करती हूँ अपने यूट्यूब पे। साथ ही साथ आपको बता दूं, मैंने Facebook group, टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम भी अपने व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर्स के लिए सेटअप की हुई है। यहाँ पर भी बहुत अच्छी अच्छी jobs में न्यूज़पेपर की कलेक्शन होती है। मेरी ऑफिशियल वेबसाइट पर कुछ मिलता है मुझे, जिनकी वीडियोज़ मैंने नहीं बनाई यूट्यूब पर, तो मैं उनको डायरेक्ट आपके लिए Facebook group, टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम पर शेयर करी हूँ। ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये सभी मैंने अपने Facebook group, टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम पर शेयर किए हैं। डेली मिनिमम मैं कोशिश करती हूँ टेन vacancies ज़रूर अपडेट करूँ। टीचिंग की होती है, नॉन टीचिंग होती है, कंपनी के jobs होते हैं यहाँ पर, कॉलेजेस के jobs होते हैं, नॉन एकेडमिक होते हैं, टेंथ ट्वेल्थ पास सभी के लिए कुछ ना कुछ यहाँ पर आपको vacancies अलग अलग स्टेट से भी आपको यहाँ पर vacancies देखने को मिल जाएंगी। तो अगर आप चाहते हैं तो देखें यहाँ पर आपको एक नज़र आ रहा होगा electrician, accountant, tractor driver, boiler attendant, हर टाइप की छोटी से छोटी वैकेंसी भी मैं अपडेट करने की कोशिश कर रही हूँ। तो Facebook group, टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम भी ज्वाइन हो जाएं। सभी के लिए लिंक्स आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, वहाँ पे सभी के लिए लिंक्स आपको मिलेंगे। क्लिक कर लें और ऑटोमेटिकली ज्वाइन हो जाए सभी को। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट पोस्ट ऑफिस की है, इसकी भी लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे के साइड में मिल जाएगी। आप सभी को best wishes, thank you very much.